हलो फ्रेंट्स कशे हैं आप सब लोग आई होप आप सब ठीक होंगे तो मैं अधर आपके बी बी बाल बहुत ज्यादा सपेद हो रहे हैं अगर आप चाते हैं कि आपके बाल जो है जड़ से काले हो जाएं तो फ्रेंट्स आज जो मैं oil आपको बताऊंगी अगर आप इसे लगाते हैं मेरे बताई हुए तरीके से आप बना के लगाते हैं आपके बाल जो सपेद बाल है वो धीरी-धीरे काले होते जाएंगे और आप इसे जरूर ट्राइ करें इसका रिजर्ट बहुत अच्छा है तो आप इसे लगाएंगे तभी आपको रिजर्ट मिलेगा और इसका रिजर्ट धीरे-दीरे आता है तो आपको इसे यूज कैसे करना है, किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है, वो वीडियो में आगे बताऊंगी, उससे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर मेरे चैनल पर नहीं हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे की तो जो है वो अटियो लोहे के लिए आपको भी लोहे की कडाई लेने हैं, कम से कम थीन चमजा सरसु का तेल डाला है, अगर आपके पास लोहे क एक राई नहीं हैं तो लोहे के कडाई हो के पास भी गारा हो हुआ सकते हैं, लेकिन वीडियो हो este बुब अच्छा बना के अब इसके अंदर आपको क्याकरना है मैं यहाँ तेला को तेप Теперь यह k beneficial हो चुका अप्छे से के अंदर मिक्स करूंगी तो अथे से आपको मिक्स करना है और ये ओईल धीरे-दीरे गरम होता जाएगा तो इसके अंदर आप अच्छे से मिक्स कर ले फ्रेंट्स आपको इसे 10-15 मिनट के लिए मिक्स करना है आप देख सकते हैं अच्छे से मैं यहां पर मिक्स कर रही हूँ और ये ओईल जो है वो ब्लेक होता जाएगा तो आप इस तरह से इसे मिक्स करते रहें 10-15 मिनट के लिए फ्रेंट्स ये ओईल बन के तयार हो चुका है और मैंने गेस को बंद कर दिया है अब इसे ठंडा रखने के लिए आप छोड़ दे कम से कम 1 गंटे के लिए इसे ठंडा होने दे उसके बाद आपको एक छलने लेनी है उससे ये oil जो है छान लेना है आप देख सकते हैं कितना black और beautiful color आया है इसका इसे अच्छे से छान लेना है आपको और आपको अगर इसे store करके रखना है तो आप इसे 10 दिन के लिए store भी कर सकते हैं तो काच का कंटेनर है आपके पास तो आप उसमें इसे 10 दिन के लिए store भी कर सकते हैं तो इसे मैं अच्छे से छान लेती हूँ और छानने के बाद मैं आपको बताती हूँ इसका color कितना प्यारा आया है फ्रेंट्स ये oil बन के तयार हो चुका है और पूरी तरह से black color आया है इसका इसे आप अपने सपेद बालों में लगाएंगे तो आपके बाल जो है जड़ से सपेद बाल जो है वो जड़ से काले हो जाएंगे आप इसे जरूर लगाएं आपको इसे week में कम से कम तीन वार जरूर लगाना है आप night में सोने से पहले लगा सकते हैं जिस दिन आपको अप पूरे बालों में अच्छे से मसाज करें यह इल आपके सपेद बालों को काला बना आप से बैंदे गाताएं इसे बाल ना लगा लेना है और दूसरे दिन अपने बालों लगा के देखेंगे तो रिजल्ट इसका बहुत अच्छा आएगा आप देख सकते हैं कितना प्यारा कालर आया है इसका तो आप इसी तरह से बना के अपने बालों में लगाए अगर आपको रिजल्ट अच्छा चाहिए तो आप इसे वीक में तीन वार जरूर लगाए वीडि आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई